नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manojcomics की एक और मज़ेदार comics MENDAK RAJKUMAR
PART 3।
तभी सुनहरे वस्त्र पहने वह घुड़सवार हड़बड़ाया सा घर में प्रविष्ट हुआ, लेकिन जब उसने अपनी पत्नी को खाल जलाते देखा तो उसका रंग भय से पीला पड़ गया। उसने शीघ्रता से खाल को आग में से जलने से बचा लेना चाहा, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मेंढक की केवल एक ही टांग जलने से शेष बची थी। ओह नहीं, आह! और नवयुवक अचानक ही चकराकर घर के सामने पड़े एक बड़े से पत्थर पर गिर पड़ा। यह देख चंद्रिका घबराकर उसकी मदद करने के लिए दौड़ी। क्या हुआ? यह तुम्हें अचानक क्या हुआ स्वामी? नवयुवक उखड़ी उखड़ी सांसों के मध्य बोला, यह तुमने क्या कर दिया चंद्रिका? तुम्हें इस खाल को नहीं जलाना था। तुम इतने अच्छे आदमी हो और इतनी बढ़िया घुड़सवारी करते हो, फिर भी तुम मेंढक क्यों बने रहना चाहते हो? सब लड़कियों के पति तुम्हारी तरह ही आदमी हैं, फिर तुम मुझे ही क्यों भाग्यहीन रखना चाहते हो? तुमने जल्दबाजी से काम लेकर स्वयं ही अपने आप को भाग्यहीन बना लिया है चंद्रिका। पति सुख के लिए तुम्हें अभी कुछ समय और इंतजार करना चाहिए था। आह, अब मैं जिंदा नहीं रह सकूंगा। नहीं नहीं, ऐसा मत कहिए स्वामी, आखिर मैंने ऐसा क्या कर दिया जिससे आपके प्राणों पर आ बनी है? इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है चंद्रिका, दोष मेरा ही है। मैं बहुत ज़्यादा लापरवाह हो गया था। यही वजह थी कि मैं मेंढक की खाल उतारकर घुड़दौड़ मैदान में जा पहुंचा और आज यह नौबत आ पहुंची। यदि मैं अपनी इच्छा पर कुछ समय और काबू पा लेता तो न केवल हमेशा हमेशा के लिए मनुष्य का शरीर पा लेता, बल्कि अपने माँ बाप के साथ साथ तुम्हारी झोली भी खुशियों से भर देता। लेकिन अफसोस, मेरी जरा सी भूल ने तुम सबकी खुशियों पर पानी फेर दिया। अब मैं सुबह होने के साथ ही चल बसूंगा। नहीं नहीं, तुम नहीं मर सकते। मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगी। तुम्हारे प्राण बचाने के लिए यदि मुझे अपने प्राण गंवाने पड़े तो भी मैं पीछे नहीं रहूंगी। कहकर चंद्रिका फूट फूट कर रोने लगी। अब रोने से कोई लाभ नहीं चंद्रिका, इस जन्म में मेरे भाग्य में मनुष्य बनकर जीना नहीं लिखा था, इसलिए अब मैं किसी भी हालत में जीवित नहीं बचूंगा। हाँ, मरने से पहले मैं तुम्हें यह अवश्य बता देना चाहता हूँ कि मैं कौन हूँ और इस जन्म में मेंढक बनकर क्यों पैदा हुआ और एक निश्चित समय तक मेंढक बनकर ही क्यों रहना चाहता था। मेरे मरने के बाद तुम्हारे मन में मेरे प्रति कोई उत्सुकता न रह जाए, इसलिए बताता हूँ, सुनो। युवक ने बताना आरंभ किया, आज से बहुत वर्ष पहले मैं एक बहुत ही पहुंचे हुए तपस्वी स्वामी ब्रह्मानंद जी, जो बहुत सी अलौकिक शक्तियों के स्वामी थे, का शिष्य था। उस जन्म में मेरा नाम पीताम्बर था। स्वामी ब्रह्मानंद जी मुझसे बहुत ही स्नेह रखते थे और मुझे नित्य प्रतिदिन कोई गुरु मंत्र व शिक्षा देते रहते थे। उनकी सेवा शुश्रूषा करते करते जब मेरा अंतिम समय निकट आया तो एक दिन गुरुजी ने मुझसे कहा, बेटा, मैं जानता हूँ कि कुछ ही घंटों बाद यह नश्वर संसार छोड़कर तुम मुझसे विदा लेने वाले हो। तुमने यह जन्म अपने गुरु की सेवा में बिता दिया। मैं तुम्हारी इस गुरु भक्ति से बहुत प्रसन्न हूँ।
अतः मैं तुम्हें वरदान देता हूँ कि तुम अगले जन्म में किसी राजा के घर में जन्म लोगे और वहाँ संसार के सारे सुख भोग कर स्वर्ग सिधारोगे। इस जन्म में मेरी सिखाई विद्या उस जन्म में भी तुम्हारे काम आएगी, लेकिन ध्यान रहे, मेरी विद्या से घमंडी हो किसी गरीब अथवा दुखियारे का अपमान न कर बैठना। मैं आपकी इस अंतिम शिक्षा को अवश्य ध्यान में रखूंगा गुरुदेव। तब उन्होंने मुझे अंतिम बार अपने हाथों से अमृत जल दिया और कुछ ही घंटों बाद मैंने वह देह त्याग दी। जाओ पीताम्बर, अब जाकर राजघराने में जन्म लो और संसारी बनकर संसार के सभी सुख भोगो। गुरुदेव का वरदान फलीभूत हुआ और मैंने चित्रका देश के राजा चंद्रशूल के घर में जन्म लिया। आहा, आखिरकार वर्षों बाद प्रभु ने हमारी सुन ली। मेरे जन्मदिन पर पूरे देश में खुशियां मनाई गई। मेरे पिता ने साधु संतों और दीन दुखियों व गरीबों में खूब दान पुण्य किया। फिर समय बीतने के साथ साथ जैसे जैसे मैं बड़ा होने लगा, मेरी देखभाल और शिक्षा दीक्षा का पूरा पूरा ध्यान रखा जाने लगा। चूंकि गुरुदेव के वरदान से पिछले जन्म का ज्ञान भी मेरे उस जन्म के साथ था, इसलिए बचपन से ही मेरे ज्ञान आदि को देखकर न केवल सभी मुझसे प्रसन्न थे, बल्कि आश्चर्यचकित भी थे। धीरे धीरे जब मैं जवान हुआ तो मेरा विवाह त्रिपुरा की राजकुमारी विद्यावती से कर दिया गया। मेरे विवाह के कुछ ही वर्षों के पश्चात एक एक करके मेरे माता पिता की मृत्यु हो गई और मैं चित्रका देश का राजा बन गया। लेकिन राज सिंहासन पर बैठने के साथ ही जैसे मेरी बुद्धि भ्रष्ट हो गई और मैं गुरु की दी हुई सारी शिक्षा को भूल गया और अपनी राज शक्ति व अनंतता ज्ञान से घमंडी व अत्याचारी बन गया था। अतः प्रजा पर तरह तरह के जुल्म ढाने लगा। दया करें महाराज, दया करें। आह हा हा हा, हमारे शब्दकोश में दया नाम का कोई शब्द नहीं है। सैनिकों, कोड़े मार मार कर इन सबकी खाल उधेड़ दो। हमारे विरुद्ध सर उठाने की यही सजा है। आह, राज सिंहासन पर बैठते ही यह इन्हें क्या हो गया है? लेकिन एक दिन जब मैं अपनी पत्नी और एकमात्र पुत्र के साथ शाही बाग में सैर कर रहा था तो अचानक एक फटेहाल ब्राह्मण मेरे पास आया। उसे इस तरह बेरोक टोक आते देख मैं क्रोध से आग बबूला हो उठा। ए बूढ़े, तुम्हें यहाँ किसने आने दिया? कौन हो तुम? महाराज, मैं एक गरीब ब्राह्मण हूँ और कुछ दान पाने की आशा से आया हूँ। घर में बीवी बच्चे भूखे हैं, यदि कुछ मिल जाए तो आपकी बहुत कृपा होगी। ओह, तो तुम्हें कुछ खाने के लिए चाहिए। ठहरो, अभी देता हूँ। मैंने तुरंत उस मेंढक को मारा। ओह स्वामी, नहीं! और उसे ब्राह्मण को देते हुए कहा, लो, इस मेंढक को तुम बीवी बच्चों के साथ खा लेना, फिर कई दिनों तक तुम्हें भूख नहीं लगेगी। अरे मूर्ख, एक ब्राह्मण का यह अपमान करता है। ले देख, जिस ब्राह्मण का तूने वह घोर अपमान किया है वह कौन है? और जैसे ही उन्होंने कपड़े और बाल उतारे, मैंने अपने पिछले जन्म के गुरु को तुरंत पहचान लिया। आहा गुरुदेव, आप और इस वेश में? क्षमा करें, मैंने आपको पहचाना नहीं था। मेरा प्रणाम स्वीकार करें।
दूर हट मूर्ख पाखंडी। ओह मूर्ख, मैंने तुझे यह जीवन वरदान में इसलिए नहीं दिया था कि तू अहंकार में चूर होकर साधु सन्यासियों, ब्राह्मणों और गरीबों का अपमान करे। भूल गया मेरी अंतिम शिक्षा को। मम मुझसे वास्तव में भूल हुई गुरुदेव, मुझे क्षमा कर दीजिए, मुझे क्षमा कर दीजिए। मूर्ख, तेरे शब्दकोश में यदि दया शब्द नहीं है तो मेरे भी शब्दकोश में क्षमा शब्द नहीं है। जा, मैं तुझे श्राप देता हूँ कि जिस मेंढक को मारकर तूने मेरे रूप में एक ब्राह्मण का अपमान किया, अगला जन्म तो उसी मेंढक के रूप में लेगा और मेंढक के रूप में तू उतने वर्षों तक रहेगा जितने वर्ष का तू इस समय है। यदि इस बीच तुझे किसी ने मेंढक की खाल बदलते देख लिया या इंसान के रूप में आने के बाद उस खाल को किसी ने नष्ट कर दिया तो तू फिर मरकर मेंढक के रूप में जन्म लेगा। नहीं नहीं, मुझ पर दया कीजिए गुरुदेव और मेरे अपराध को क्षमा कर दीजिए। मेरा श्राप खाली नहीं जाएगा पीताम्बर, और तू अपने किए का फल भोग कर ही रहेगा। मेरे लाख गिड़गिड़ाने के बाद भी गुरुदेव का दिल नहीं पसीजा और वे मुझे श्राप देकर वहां से चले गए। उनके वहां से जाते ही मैं चकराकर जमीन पर गिर पड़ा और मूर्छित हो गया। स्वामी, स्वामी, होश में आइए स्वामी। फिर राजवैद्यों ने मेरा इलाज करने और मुझे होश में लाने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ और मैं कुछ ही दिनों बाद चल बसा। आह नहीं स्वामी। और चंद्रिका, इस तरह से मुझे यह जन्म मेंढक के रूप में लेना पड़ा। गुरु द्वारा दी गई मंत्र शक्ति से मैं मेंढक का चोला उतारकर इंसान का रूप तो धारण कर सकता था, लेकिन उनके दिए श्राप से वक्त से पहले यह मेंढक का चोला हमेशा हमेशा के लिए छोड़ नहीं सकता था। और अब तो गुरुदेव का श्राप खत्म होने में बस केवल एक ही वर्ष बाकी रह गया था, किंतु मेरी जरा सी मूर्खता ने सब चौपट कर दिया। अब मरकर मुझे फिर मेंढक के रूप में जन्म लेना होगा। क्या इस श्राप से मुक्त होने का कोई उपाय नहीं? शायद कोई नहीं। हाँ, यदि गुरुदेव को किसी तरह प्रसन्न कर लिया जाए तो वे अवश्य मुझे इस श्राप से मुक्त कर मनुष्य जीवन दे सकते हैं, लेकिन भला उन्हें कोई किस तरह प्रसन्न कर पाएगा? यदि सावित्री यमराज से अपने पति के प्राण वापस लौटा सकती है तो क्या मैं इतना भी नहीं कर सकती? मैं उन्हें प्रसन्न करूंगी स्वामी, आप मुझे गुरुदेव के बारे में बताइए, वे इस समय कहाँ मिलेंगे? कावेरी के जंगलों में। लेकिन तुम्हें जो करना है सुबह से पहले पहले ही करना होगा, वरना यदि मैं मर गया तो फिर कुछ नहीं हो सकेगा। आप चिंता न करें स्वामी, मैं आपके प्राण बचाने के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दूंगी। कहकर चंद्रिका जैसे ही उठकर बाहर जाने को हुई, तभी उसके सास ससुर आ पहुंचे। उस युवक को इस प्रकार पत्थर पर लेटे देख दोनों ही आश्चर्यचकित हो उठे। अरे बेटी, यह तो वही विजेता युवक है, लेकिन यह हमारे घर कैसे आ गया? क्या हुआ है इसे? माँ जी, ये आपका ही बेटे हैं। फिर चंद्रिका ने उन्हें जल्दी जल्दी सब कुछ कह सुनाया।
सारी बात जानकर बूढ़ा रामदास और उसकी पत्नी रोते बिलखते अपने बेटे से लिपट गए। आह, हमारे भाग्य, तुम हमें इंसान के रूप में मिले भी तो मृत्युशैया पर लेटे हुए। माताजी पिताजी, आप चिंता न कीजिए, मैं इनके गुरु से इनके जीवन की भीख लेकर ही वापस लौटूंगी। आप इनकी देखभाल कीजिए, मैं इनके गुरुदेव की खोज में जाती हूँ। कहकर चंद्रिका उसी घोड़े पर सवार हो गई जिस पर उसका पति पीताम्बर सवार होकर आया था। अगले ही पल उसने जैसे ही घोड़े को एड़ लगाई, घोड़ा हवा से बातें करने लगा। नदी नालों और अनेक पहाड़ों को पार करने के पश्चात चंद्रिका कावेरी के घने जंगलों में पहुंची। अब मुझे जल्द से जल्द उस झोपड़ी की खोज करनी होगी जहां स्वामी ब्रह्मानंद जी वास करते हैं। काफी देर तक जंगल की खाक छानने के पश्चात चंद्रिका को दूर एक झोपड़ी दिखाई दी। आह, वह रही स्वामी ब्रह्मानंद जी की कुटिया। उन्होंने जैसे स्थान की व्याख्या की थी यह स्थान बिल्कुल वैसा ही है, लेकिन समय बहुत कम है। मैं इतनी जल्दी उन्हें प्रसन्न कैसे कर पाऊंगी? इस समय रात आधी से अधिक बीत चुकी थी और सूर्योदय होने में केवल कुछ ही घंटे शेष थे। चंद्रिका उस कुटिया के भीतर प्रविष्ट हुई तो उसे भीतर एक अत्यंत ही वृद्ध साधु ध्यानमग्न दिखाई दिया। उसकी जटाओं पर पक्षी अपना घोंसला बनाए हुए थे तथा आसपास घास उगी हुई थी। लगता था जैसे सदियों से वे तपस्या में लीन हो। प्रणाम महर्षि। लेकिन प्रणाम करने के बावजूद भी जब साधु ने आंखें नहीं खोली तो चंद्रिका उनकी सेवा करने में जुट गई। यदि इन्होंने जल्दी ही आंखें न खोली तो मेरे पति के प्राण संकट में पड़ जाएंगे। हे प्रभु, मैं क्या करूं? जैसे जैसे समय बीतता गया चंद्रिका व्याकुल होती चली गई। जब उसने यह देखा कि सूर्योदय होने में कुछ ही समय शेष रह गया है तो उसने अपनी कमर से कटारी निकालकर अपनी एक टांग काट ली। महर्षि, मेरे पति के प्राण संकट में हैं, उनकी सजा मैं भुगतने के लिए तैयार हूँ। लीजिए, मेरा यह अंग स्वीकार करके मेरे पति के प्राण वापस लौटाकर उन्हें अपने श्राप से मुक्त कर दीजिए। लेकिन साधु ने अपनी आंखें नहीं खोली और चंद्रिका ने एक एक कर अपनी आंखें, कान, दूसरी टांग व एक हाथ काटकर साधु के चरणों पर अर्पित कर दिए। महर्षि, सूर्योदय होने में अब कुछ ही क्षण शेष रह गए हैं। यदि अब भी आप मेरे पति को श्राप मुक्त करने के लिए तैयार नहीं हुए तो मेरे लिए भी जीना बेकार है। लीजिए, मेरी गर्दन भी आपके चरणों पर स्वीकार कीजिए। और चंद्रिका ने एक झटके से अपनी गर्दन काटकर महर्षि ब्रह्मानंद के कदमों पर चढ़ा दी। तभी स्वामी ब्रह्मानंद जी ने अपनी आंखें खोल दी। तुम महान हो बेटी, तुम्हारी पति भक्ति से मैं बहुत प्रसन्न हुआ, अतः तुम्हारी कुर्बानी मैं व्यर्थ नहीं जाने दूंगा। फिर उन्होंने अपने कमंडल में से कुछ पानी चुल्लू में लिया और कोई मंत्र पढ़ते हुए चंद्रिका के शरीर और अंगों पर छिड़का। तुरंत ही जैसे चमत्कार हुआ। चंद्रिका का सिर और कटे हुए अंग उसके शरीर पर यथास्थान जुड़ गए और वह जीवित होकर उठ बैठी। आहा, यह कैसा चमत्कार हुआ! मैं मरकर पुनः जीवित कैसे हो गई? ऐसा मैंने ही तुम्हारी पति भक्ति से प्रसन्न होकर किया है बेटी। धन्य है वह माँ जिसने तुम्हें जन्म दिया और भाग्यशाली है तुम्हारा पति जिसे तुम जैसी पत्नी मिली।
लेकिन मेरे स्वामी तो आपके श्राप से मौत की अंतिम घड़ियां गिन रहे हैं महर्षि। मैं आपके पास उनके जीवन की ही भीख मांगने आई थी। जानता हूँ, लेकिन अब वह नहीं मरेगा। जाओ, उसे मैं अपने श्राप से मुक्त करता हूँ और तुम्हें यह वरदान देता हूँ कि तुम सौ साल अपने पति के साथ सुहागवती बनकर संसार का हर सुख भोगोगी। आहा, आप धन्य हैं महर्षि। जाओ बेटी, तुम्हारे सास ससुर के साथ तुम्हारा पति भी तुम्हारी बाट जो रहा होगा। चंद्रिका ने महर्षि ब्रह्मानंद से आशीर्वाद लेकर विदा ली और घोड़े पर सवार होकर अपने घर की ओर चल पड़ी। जब मेरे माता पिता को यह मालूम होगा कि मेरे पति कोई मेंढक न होकर एक सुंदर और जवान इंसान है तो वे भी कितने खुश होंगे। जब चंद्रिका अपने ससुराल पहुंची तो पीताम्बर ने, जो कि वास्तव में अपने माता पिता के साथ उसी की बाट जो रहा था, उसे अपनी बाहों में भर लिया। प्रिय, सचमुच मैं तुम्हें पत्नी के रूप में पाकर धन्य हो गया। यह दूसरा जीवन मुझे तुम्हारे ही प्रताप से प्राप्त हुआ है। मैं तुम्हारा यह उपकार कभी नहीं भूलूंगा। ऐसा कहकर मुझे शर्मिंदा न कीजिए स्वामी, यह तो मेरा धर्म और कर्तव्य था। फिर मैंने तो जो कुछ किया अपने स्वामी और सुहाग को बचाने के लिए किया, फिर इसमें उपकार कैसा? जब चंद्रिका के माँ बाप को इस घटना का पता चला तो वे भी बहुत खुश हुए और उन दोनों को आशीर्वाद देने आए। जबकि चंद्रिका की दोनों बड़ी बहनें अपनी छोटी बहन के भाग्य को सराहती हुई अपने किए पर मन ही मन पछता रही थी। उसके बाद पीताम्बर ने दीन दुखियों व गरीबों की सेवा करते हुए खूब यश, कीर्ति, प्रेम और धन अर्जित किया और अपने माता पिता व पत्नी के साथ संसार के सभी सुख भोगता हुआ आनंदपूर्वक अपने दिन गुजारने लगा। तो यह थी manojcomics की एक मज़ेदार कॉमिक्स। ऐसी ही मज़ेदार कॉमिक्स के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।